अगर ऐसा ऐसा कहेंगे तो mayawati जी भी पंद्रह साल से बेरोजगार हैं और दस साल होने वा, होने वाले हैं लगभग लगभग akhileshyadav जी भी बेरोजगार हैं क्योंकि सत्ता दोनों पक्ष
नहीं यूपी पीसीएल कोर्ट में नहीं है।
यूपी
टेट वाला मैटर कोर्ट में है।
हाँ कोर्ट में है। तो कितना दिन से ये
कोर्ट में कोर्ट कोर्ट का मैटर सरकार डिसाइड नहीं करेगी ये कोर्ट करेगा तो इसको तो कोर्ट पे छोड़ देना चाहिए।
यूपी टेट का एग्ज़ाम हुआ 2021 में, अभी उसका रिजल्ट भी नहीं आया। कोर्ट में मामला चला गया, उसके बाद ये लोग जो है कि लगातार डेट पे डेट डालते चले जा रहे हैं कि आज आएगा रिजल्ट, कल आएगा, कमीशन बैठा है, लेकिन अभी उसका कोई अता पता नहीं चला।
पॉपुलेशन इतना जनसंख्या अधिक है और मतलब सीमित पोस्ट है तो सब लोग को एडजस्ट होना सरकारी नौकरी में जैसे पूरा ऑल ऑल इंडिया में मान लीजिए ढाई परसेंट या तीन परसेंट सरकारी लोग नौकरी करते हैं सीधी बात ये है। तो संतानवे परसेंट लोग तो प्राइवेट ही जॉब कर रहे हैं ना तो सबको सरकारी नौकरी देना है मतलब एक मतलब वो नहीं है कि सभी लोग सरकारी नौकरी।
बेरोजगारी कहाँ है?
बेरोजगारी है ही नहीं।
लोगों में क्वालिटी नहीं है।
रूपचंद चौहान।
रूपचंद जी ये हमारे बचपन के दोस्त हैं अभी क्या चल रहा है रूपचंद?
अभी तो पढ़ाई चल रही है एग्जाम की तैयारी चल रही है।
तो क्या चीज़ की तैयारी कर रहे हैं?
अभी P C L P C L T T two का एग्जाम मतलब यही मंथ जुलाई उलाई में होने वाला है। तो वो चल रही है और साथ में मतलब B Ed D P TET हो गया है लेकिन वैकेंसी थोड़ी आई नहीं है चल रहा है।
मेन मुद्दा होगा वैकेंसी पे ही वैकेंसी पे अभी पोस्टपोन किए जा रहे हैं तो इस विषय पे अजय जी बात करेंगे। अजय हमारे बचपन के दोस्त हैं। ऑफ कैमरा काफ़ी बातें हुई कि हम जब रोज़गारी और बेरोज़गारी पे बात होगी तो हम काफ़ी खुल के बोलेंगे। तो हम उनसे जानेंगे कि अभी आने वाले समय में क्या लगता है रोज़गार अभी मौजूदा जो सरकार है वो केंद्र में भी है और राज्य में भी है, तो उस पर इन लोगों का कितना विश्वास है, क्या आने वाले समय में रोज़गार मिल पाएगा नहीं मिल पाएगा, इस बारे में जानेंगे। हमारे बचपन के एक और दोस्त हैं, हम इनसे जानेंगे। पहले अपना नाम और अपना परिचय दीजिए।
आ, आदित्य सिंह।
आदित्य सिंह, क्या लगता है माहौल कैसा है देश का अभी रोजगार के मामले पे?
जी। बेरोजगारी कहाँ है?
बेरोजगारी है ही नहीं।
लोगों में क्वालिटी नहीं है।
अच्छा, ये देखिए तो अब इसमें दो धड़ा हो गए, एक तो बेरोजगारी पे बात करेंगे और एक है कि बोल रहे हैं बेरोजगारी नहीं है। तो अब बातें काफ़ी दिलचस्प होगी। अजय जी हैं जो कि अजय जी से हम बात करेंगे। ऑफ कैमरा काफ़ी खुल के बोल रहे थे कि हम बेरोजगारी पे बोलेंगे, बोल रहे थे कुछ भर्तियां हैं जो पोस्टपोन की जा रही हैं, लगातार पोस्टपोन की जा रही हैं, टाल दी जा रही हैं सरकार के द्वारा। तो पहले तो आप अपना पूरा नाम के साथ परिचय दीजिए।
अजय चौहान।
हाँ, तो क्या लगता है रोजगारी पे क्या बात करना था आपको? काफ़ी ऑफ कैमरा तो काफ़ी बातें हो गई हैं हमारी।
बेरोजगारी बहुत है, घंटू सिंह बता रहे हैं, आदित्य सिंह।
हम्म। आदित्य सिंह, अब आप आइए। आपने बोला है जब क्वालिटी नहीं है, ये बोल रहे हैं आदित्य सिंह जो हमारे दोस्त ही हैं, आप भी हमारे दोस्त हैं, ये बोल रहे हैं क्वालिटी नहीं है लोगों में। तो क्या लगता है, यानी उन्हें ऐसा नज़र आ रहा है कि आप लोग में क्वालिटी नहीं है, आप पिछले पंद्रह साल से तैयारी कर रहे हैं। रूपचंद, मैं गलत कहूँ तो आप बोल देना, अगर किसी बात से ना सहमत है तो आप बोल दें।
अभी लाइफ में सफल नहीं हुए तो क्या बताया जाए लगे तो हैं।
कंटिन्यू प्रयास जारी है।
तो जैसे घंटू सिंह अभी बोल रहे हैं कि क्वालिटी नहीं है लोगों में तो इस तरह से मान लिया जाए आपकी मेहनत को क्वालिटी से ऐसे नकार रहे हैं।
नहीं, प्रतिभा वाला अलग अलग क्षेत्र में सबकी अलग अलग होती है। ऐसे नहीं कह सकते हैं कि क्वालिटी नहीं है। हर इंसान की अलग अलग क्वालिटी अलग अलग प्रतिभा होती है।
अजय आप खुल के बोलेंगे तो आप थोड़ा नज़दीक आइए।
तो मतलब ये तो मेरा कहना ये नहीं है कि इनके अंदर क्वालिटी नहीं है।
आपको खुल के ही बोलना है। हाँ।
मान लो मतलब इतना पॉपुलेशन हमारे देश की है, वैकेंसी सीमित आ रही है तो कुछ ही पद के लिए मतलब हो पाएगा, सब लोग तो सिलेक्ट नहीं हो पाएँगे। तो ये कहना गलत है कि बेरोजगारी नहीं है। मतलब थोड़ा दिक्कत है, लेकिन सीमित पोस्ट है, पॉपुलेशन ज़्यादा है, यदि इसको कम करना होगा तो पहले देश में जैसी जनसंख्या बढ़ रही है थोड़ा उस पर सरकार को कंट्रोल करना पड़ेगा। एक समिति बनानी चाहिए कि जिस पे पॉपुलेशन कंट्रोल हो, फिर इससे हल्का हल्का बेरोजगारी भी कम होगी। जितना पॉपुलेशन बढ़ेगा बेरोजगारी ऑलरेडी बढ़ती ही जाएगी, चाहे किसी भी देश की है।
तो एक चीज़ तो और हो सकता है ना रूपचंद कि देश के अंदर जब पॉपुलेशन बढ़ेगी तो ज़रूरतें बढ़ेंगी तो उस हिसाब से वैकेंसियाँ भी बढ़नी चाहिए। अगर हमारे घर में दस लोग हैं तो दस लोगों का जो ज़िम्मेदारी संभालने के लिए जब पहले एक आदमी पाँच लोग का संभालता था तो दस लोगों के लिए दो लोगों की ज़रूरत होगी। तो जब पॉपुलेशन बढ़ रहा है तो ज़रूरतें देश के अंदर बढ़ रही हैं तो इस हिसाब से वैकेंसियाँ बढ़नी चाहिए ना।
नहीं देख
आप सरकार से खुल के सवाल कीजिए, ऐसा नहीं है आप डिफेंस मत कीजिए कि हाँ।
नहीं सर, वो ठीक है, लेकिन जैसे मान लो वैकेंसी सरकार दे रही है, अब पॉपुलेशन इतना जनसंख्या अधिक है और मतलब सीमित पोस्ट है, तो सब लोग को एडजस्ट होना सरकारी नौकरी में, जैसे पूरा ऑल ऑल इंडिया में मान लीजिए ढाई परसेंट या तीन परसेंट सरकारी लोग नौकरी करते हैं, सीधी बात ये है। तो संतानवे परसेंट लोग तो प्राइवेट ही जॉब कर रहे हैं ना, तो सबको सरकारी नौकरी देना मतलब एक मतलब वो नहीं है कि सभी लोग सरकारी नौकरी करें। प्राइवेट सेक्टर में भी बड़ी बड़ी कंपनियाँ, बड़े बड़े लोग, जैसे आप गुजरात में चल कर ही रहे हो, लाइफ चली रही है ना, तो पूरा ज़रूरी नहीं है कि हमको सरकार सरकारी नौकरी पे आश्रित करे, खुद कुछ प्राइवेट करें, कुछ बिजनेस करें, ये भी ठीक है। लेकिन ये है कि पॉपुलेशन कंट्रोल होगा तो और अच्छा विकास और डेवलप के लिए अच्छा रहेगा, उत्तम रहेगा।
अजय, नौकरी का डेफिनेशन क्या है? आज के डेट में युवा सिर्फ़ सरकारी की तरफ़ भाग रहे हैं, सरकार की तरफ़ सरकार नौकरियाँ दे, या तो युवा काम नहीं करना चाहते, मेहनत नहीं करना चाहते, या फिर वो रोज़गार का मतलब सिर्फ़ सरकार के अंदर ही रह के काम करना चाहते हैं।
बेरोजगारी का आलम कुछ इस तरह से है कि यूपी टेट का एग्ज़ाम हुआ 2021 में, अभी उसका रिज़ल्ट भी नहीं आया। कोर्ट में मामला चला गया, उसके बाद ये लोग जो है कि लगातार डेट पे डेट डालते चले जा रहे हैं कि आज आएगा रिज़ल्ट, कल आएगा, कमीशन बैठा है, लेकिन अभी उसका कोई अता पता नहीं चला। यूपी पीसीएल का एग्ज़ाम पिछले नौ महीने से पोस्टपेंड होते चला जा रहा है। इस महीने में होगा, उस महीने में होगा, नौ दस महीने हो गए।
घंटू सिंह, आप जवाब देंगे, ध्यान से सुनते रहिए, क्योंकि अभी आप क्वालिटी की बात कर रहे थे, जो वैकेंसियाँ जो निकली हुई हैं उसको लगातार मौजूदा सरकार टालते जा रही है, पोस्टपोन किए जा रही है। जो एग्ज़ाम हो भी गया, हो गया एग्ज़ाम एग्ज़ाम नहीं हुआ, पोस्टपोन्ड होते चला जा रहा है।
एग्ज़ाम अभी नहीं हुआ है, पोस्टपेंड होते चला जा रहा है कंटिन्यू।
यानी जो वैकेंसियाँ सरकार की तरफ़ से निकाल दी गई हैं, अब उस पर भर्ती लिए जाना चाहिए, लेकिन अब तक लिया नहीं जा रहा है।
मैटर जब कोर्ट में है और दोनों पक्ष
नहीं, यूपी पीसीएल कोर्ट में नहीं है।
यूपी
टेट वाला मैटर कोर्ट में है।
हाँ कोर्ट में है। तो कितना दिन से ये
कोर्ट में कोर्ट कोर्ट का मैटर सरकार डिसाइड नहीं करेगी, ये कोर्ट करेगा। तो इसको तो कोर्ट पे छोड़ देना चाहिए। सरकार पे लांछन लगाना कि सरकार जल्दी करवा दे या जल्दी कर दे, ये सही नहीं है। और दूसरी बात, जो रोज़गारी पे आप लोग बेरोजगार बेरोज़गार चिल्लाए जा रहे हैं, बेरोज़गारी का मतलब ये नहीं होता है कि आप सरकारी जॉब करोगे तो आप रोज़गार पर रखो और आप आप सरकारी जॉब प्राइवेट सेक्टर में हो तो आपके पास रोज़गार नहीं है। अगर ऐसा ऐसा कहेंगे तो mayawati जी भी पंद्रह साल से बेरोज़गार हैं और दस साल होने वा, होने वाले हैं लगभग लगभग अखिलेश जी भी बेरोज़गार हैं, क्योंकि सत्ता में नहीं है। ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। आपके पास अगर प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हैं, लगभग हिंदुस्तान का 140 करोड़ लगभग जनसंख्या हो चुकी है। 140 करोड़ इतने बड़े पॉपुलेशन में लोग कार्य कर रहे हैं, अपनी ज़रूरतों को पूरा करें, प्राइवेट सेक्टर में हो, सरकारी सेक्टर में हो, चाहे किसी सेक्टर में हो। हो हो क्या रहा है आज के आजकल के आजकल के युवा मैंने हाँ वही मैं वही मैं कह रहा हूँ।
नहीं अजय जो बात की है नहीं अजय जो बात की है वो वो की है कि जो पोस्टपोन किए जा रहे हैं सरकार की तरफ़ से भर्तियाँ जो निकाली जा रही हैं उसको पोस्टपोन की जा रही हैं।
तो
ये हाँ।
नहीं की जा रही करने वाला कौन है? सरकार सरकार जब आवेदन मांगती है आपसे तो आवेदन में कमियाँ निकालने वाले हम ही आप हैं। जब उसमें कमियाँ निकालते हैं, आवेदन करते समय कमियाँ नहीं,
अच्छे अच्छे अधिकारी तो सरकार के पास बैठे हुए हैं। जब उनके पास जब कमियाँ दिखती है तो पहले खामियाँ दूर कर ली जानी चाहिए ना।
हम निकालते हैं कमियाँ कमियाँ वो नहीं निकालते, कमियाँ हम निकालते हैं।
हाँ। तो अच्छे अच्छे अधिकारी पदाधिकारी जब उनके पास हैं इतनी सारी कमियाँ निकलती क्यों हैं?
कमियाँ
आईएएस अधिकारी उनके पास हैं आईपीएस अधिकारी उनके पास है तमाम भर्ती बोर्ड जितने भी बैठे हुए हैं उनके अंडर में है। जब वो निकाल देते हैं भर्तियाँ निकाल देते हैं फिर पता चलता है कि हमारे जैसे आप जैसे लोग बाहर से कमियाँ निकाल के देंगे तो यानी सरकार तो बाहर से फिर हाँ।
सरकार बाहर से, सरकार कमियाँ नहीं निकालती, सरकार कमियाँ हम आप निकालते हैं और जाते हैं कोर्ट। कोर्ट का मैटर जब कोर्ट कोर्ट में मैटर जाता है तो मैटर वहाँ कोर्ट में सॉल्व होगा, ना कि सरकार करेगी। जो मैटर कोर्ट में है उसे कोर्ट पर छोड़िए, कोर्ट सॉल्व करके अपना रिजल्ट देगी, उसके बाद देखा जाएगा। लेकिन सरकार पे ये थोपना कि सरकार कर रही है, ये गलत है।
अजय अपना सहमति असहमति दर्ज कराइए।
उत्तर प्रदेश में डेढ़ लाख से ज़्यादा अभी टीचरों की कमी है।
हम्म।
हाँ वैकेंसी वैकेंट पड़ी है, खाली पड़ी हुई है, लेकिन कभी कोई अता पता नहीं है।